अगर नोकरिया नहीं दी गई और अब अगर रोजगार पे बात नहीं हुई तो इस देश का युबा गले में बिरोजगार का पट्टा डाल के घुमेगा जो ये मीडिया सरकार के कहने पे ये दिखा रही है कि सब कुछ अच्छा चल रहा है ये बहुत दिनों तक नहीं चलने वाला इससे सरकार का इगो इतना बढ़ चुका है कि आज सरकार खुद को देश से उपर समझने लगी है आप कितने भी आंदोलन कर लो कितने भी प्रोटेश्ट कर लो आपकी बात पर कोई ध्यान देना वाला नहीं है हमने क्यों ये 25 तारिक रखी है क्यों हमने 5 दिन का वक्त लिया है कि 5 दिन के अंदर हम इस पूरे देश को जगा देंगे इस देश की मीडिया को जगा देंगे, इस देश की सेलिबिटीज को जगा देंगे, अब आज इतनी बुलंद होगी, कि आज मिलियन ट्यूट्स होने के बाद भी, अगर मीडिया इस मुद्धे पे बात नहीं करती, मीडिया अगर सरकार को अप्रोच नहीं करती, कि देश में स तो ट्रेंड कराने की बात हुई है, उस बात का इतना सा मतलब है, कि सरकार अब सिच्छा विदों से भी बात करे, सरकार एक ऐसी कमेटी टाइम लिमिट में बना दे 10 दिन के अंदर, जो ये ऐसे लोगों से पूछे कि आखिर प्रॉब्लम है क्या, कहीं ऐसा नहों कि हम इस आं का है कि इस आंतरिक मुद्दे में हमारा सपोर्ट करें, जो कंगना जी रात 12 गंटे से सो रही है भी तक उनका कोई ट्यूट नहीं आया है, अक्षय कुमार साब कनाडा में किरकेट खेल रहे हैं, उनका कोई ट्यूट नहीं आया है, और पूछता है भारत, अब युबा इसको भिशवा देते हैं, कम से कम इनसे ट्यूट तो करवा लें, तो ये वीडियो सिर्प रिक्वेस्ट मोड में बनाई जा रही है, कि अगर मीडिया चैनल इस ख़वर को नहीं दिखाते, उनका काम है कि वो सरकार से बात नहीं करते, तो हम पहले तो ये समझेंगे, कि अगर आता है बहुत अच्छी तरीके से आपको नीचा दिखाना, अगर आज इस देश की सेलिब्रेटी, आज अगर इस देश का न्यू चैनल आगे बढ़ा है, तो वो हमने बढ़ाया है, आज देश का धाई करोड युबा अगर परेशान है, तो इंटू पांच कर लो, सा और उनकी फैमिली मेंबर्स के मुबाइल से, तब आपको हमारी तागत के बारे में पता चलेगा, ये तो हमारी प्लानिंग का एक बहुत छोटा सा हिस्सा है, इसके बाद अभी क्या करेंगे, आप सोच भी नहीं सकते, तो ये सीधी सीधी इसको आखरी रिक्वेश्ट समझ आते फिरते हैं, चीजों को वाइरल करते हैं, मीडिया को ये दिखाने का वक्त मिल जाता है कि पारी हो रही है, मीडिया को ये दिखाने का वक्त मिल जाता है, रसोडे में कौन तुमारा फूपा था, हैं? जिसे देखके डर रही थे तुम और तुम्हें दिखाना जरूरी ह हो गया था 25 फरवरी 11 तारिक को ट्यूट करना है आज आप लोगों ने दिखा दिया कि हमारी तागत क्या है बट्यूट में सिर्फ यह है कि मोधी लोजगार दो इस ट्यूट पे अगर सरकार आप खुद बताओ कल से यह ट्यूट चल रहा है जब तो जरासी देश तो की प्रवबलम को भी मैंने यह सोच लिया यह श्टूटेंट से बात नहीं करने इस्टूटेंट को हम रिप्रजेंट कर रहे हैं उसकी समस्या को हम समझते हैं मैं कभी नहीं कहूंगा तुम आ गया हो मैंने यह मुएम उठाइए मुझे साथ चाहिए आपका हाथ जोड के ज हमारा टारगेट ट्यूट का मोधी रोजगार दो तो है बट इसके माइने बहुत बड़े हैं जो हमारी मांगे थी उसको हम एक ट्यूट में नहीं सिम्ता सकते थे हमारा इस बात का मतलब है कि सरकार की नजर में जब यह आए तो सरकार पूछे समस्या क्या है और फिर हम उन dislike button बंद कर दी है मतलब आप राजा ये नहीं देखना चाहता कि हमारी वीडियो like हो रही है dislike मोदी जी के last वीडियो पे धाईजार dislike है मात सरम करो बस धाईजार इसे कैसे काम चलेगा कम से कम million में dislike भी करना है million में dislike करना है कमेंट करना है वीडियो को report करना है सर देखिए अब अगर ये आंदोलन हम सफल ता इसमें नहीं ला सके तो मुझे नहीं लगता हम आगे ला पाएंगे पांच दिन लिए हर एक इनसान को जगा दो अगर ये पांच दिन हमने तागत लगा दी तो हम जीत कर रहेंगे वरना ये आंदोलन भी मातर time pass बनके रह जाएगा मेरी request है मैं हाथ जोडता हूँ पैर पड़ता हूँ आप सबके जितने भी teachers बिद्यारती की सबको कहो इस पर विडियो बनाएं कि रोजगार पर बात कब होगी इस देश के अंदर सिच्छित होने के माहिने खत्म हो गए आप बताइए B.Tech करके आडमी घूम रहे B.Tech के कोई माहिने नहीं रहे MBA करके बच्चा घूम रहे ये SSC या government job में आपको मालूम है इतनी भीड क्यों आई क्यों लोग सरकारी नोकरी के पीछे भाग रहें क्योंकि प्राइवेट में नोकरियां खत्म हो गई और Modi Ji कहते हैं कि आप अपने मोहले में नोकरी करो आज जब मैंने ये वीडियो Modi Ji का देखा तो मुझे इतनी हसी आई मैं जरूर आपको ये सुनाना चाहूंगा मेरा दिल है कि मैं ये वीडियो आपको सुनाओं आप देखें इस वीडियो को एक वीडियो में आपको सुनाना चाहता हूँ ये हमारे मोदी जी और ये हमारे प्रधान मंतरी की कितनी बहतरीन सोच है जिसकी कोई हद नी आवास सुन लीजे ये देखिए ये बताईए ये मोदी जी को करना है कि माबाप के साथ बैठके रूखी सोटी रोटी खा सके एक बात बताओ दिल्ली और गाओं में क्या अंतर रह गया अगर सब अपने घर के आसपासी रोजगार करेंगे क्या माइने है इस मतलब के तब तो फिर सीमा पे भी कोई जवान नहीं जाएगा देश के सुरच्छा के लिए तब मोजी जी अपना जोला लेके गुजरास से दिल्ली की वह आ गए थे ये भी माबाप की सेवा करते और वहीं रोटी खाते आपके को मैं दो आप्शन देता हूं कि अपने गाओं के आजपास आठ अजार की नौकरी करके रूकी सो की खाना पसंद करोगे और साठ अजार के सारे कुत्तों को पकड़के और सहर छोड़के आओं ये नौकरी डूनूगा आओं में बताइए क्या करूं अजीब बात कर रहे हैं प्राइवेट नौकरी खतम हुई थी तो गवर्मेंट जॉम में आये थे बीटै करके पता चला कोई आठ हजार की नौकरी देने वाला नहीं है क्योंकि देश में उतनी कमपनिया नहीं है तो मेरी सभी सेलिब्रिटी से और सभी मीडिया चैनल से आखरी वार्निंग समझ लीजिए जो समझ लीजिए ये हमने आपको प्यार देके यहां पहुंचाया है अगर हम प्यार देना जानते हैं तो नफरत देना भी जान आगे आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि इसका क्या फर्क पड़ेगा, तो आप जीने दिंगे नहीं, जब तक आप हमारी सुनोगे नहीं, और गलत मांग है नहीं, इतनी सी मांग है, अगर सिच्छित किया है, काहे को आपने इतने कॉलेज खोल दिये थे, काहे को आप 26,000 करोड का हिसाब दो, हजारों बोड दिल्ली में लगे हुएं, इसमें पैसा नहीं लगता सरकार का, अपे केजरीवाल तुमारा कितना दूर का रिस्तेदार है, उसके घर जाके पूछ लो कि हिसाब दो 26,000 करोड का, इस बात को बोड पे लिखके पूछने की जरूवत है अजीव नोटन की है तुमारी, दिल्ली के अंदर आप घुसेंगे, जब भी घुसेंगे, तो हजारों बोड लगे रहते हैं, केजरीवाल हिसाब दो, केजरीवाल तुम्हें हिसाब देगा कि रात को क्या कर रहा है, ये सब हिसाब तुमसे केजरीवाल मागेगा, और मागन थो फोन पे मागो केजरीवाल का नमबर नहीं है, संसाथ में मागो, बिधान सबाग के है, सत्र में मांगो, इन सब चीजों में, M.C.D. में पैसा लगानी के लिए तुमारे पीसा है, नोग्री देने के लिए पैसा नहीं है, ये मैं दिल्ली सरकार से भी कह रहा हूं, डिल् को हर उस एक युबा की आखों की आशू से पूछिए जो आज अपने माबाप को बूड़ा होता हुआ देख रहा है और उनके लिए कुछ नहीं कर पा रहा है आज 25-26 साल का बालक जो चार साल से तैयारी कर रहा है बाप के पैसे पर आज जब वो उनको बूड़ा होता हुआ तो उसकी आखों में आशू के सिवाई कुछ नहीं है क्या उसकी तमना नहीं थी कि वो अपने माबाप को कुछ सुख सुवदा दे सके बताइए मोधी जी आप से पूछता है युवा पूछता है भारत नहीं पूछ रहा है अंडब नहीं हुमें इनकी फैमिलिया नहीं है मिडिया से फिर रिक्वेस्ट है मैंने बहुत सोचा था कि मैं बहुत नॉर्मल ही वीडियो बनाऊंगा बट मुद्धा इतना गरम है कि इस पर नॉर्मल वीडियो नहीं बन सकते गुसा आना लाजमी है क्योंकि कब से देख रहे हैं हम भी विध्यारती थे हमने भी 2000 बारे म मैं पिरी दिया था में दिया था एक सिंगल सबाल गलत नहीं था यह सबाल गलत आना तेरे से ही क्यों श्टार्ट हुए क्योंकि आपको पैसा कमाने की आप्शन चाहिए थे मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने आयायम से बंदे बुला के बिठाए हुए है कि कैसे SSC में बि बसूली चल रही है बट हार नहीं मानेंगे मोदी ये देश आपका है तो ये हमारा भी है हमने भी इस मिट्टी में जनम लिया है हम भी इस मिट्टी से प्यार करते है हमारे अंदर भी देश बक्ती है हम भी आपके उन फैसलों का समर्तन करते हैं जो आपने ठीक किये बट ज तो कलाम साब भी गलत थे, और इनको गलत कहने वाला कोई पैदा नहीं हुआ, राष्टिय युबादिवस, स्वामी बिवेकानन जी ने भी कहा था, उठो जागो और तब तक मत रुको, जब तक लच्च की प्राप्ती ना हो जाए, तो रुकने वाले हम भी नहीं है, और ये सरफ SSC की नहीं है, रेलवे, बैंक, DSSB, UP Police, MP Police, हर एक एक एक्जाम की ये समस्या है, कि इतना भ्रहष्टाचार है, इतना भ्रहष्टाचार है, जिसकी कोई सीवा नहीं है, अरे करो, लिमिट में करो, 10%, 15% करो, तुमारे भी बतीजे, फूपे, चाचा की लड़के हैं, हम क एक रेस्ट, after your first victory, तो ये मह सोचिएगा, कि आज अगर हमारा ट्यूट इतना trend हो गया, अब हम सांत हो जाते हैं, ये तो सिर्फ सुरूरात थी, अभी 25 को करना है, करना किसलिए, याद है न, कि मिडिया इस मुद्दे को दिखाए, रभी इस कुमार, आप जानते होगे, जो कार्टून सा किसान है, इसकी वीडियो लेलो, अच्छी चलेगी, मिडिया सिर्फ एंटर्टेन्मेंट का परपज बन गया, सिर्फ एंटर्टेन्मेंट, एंटर्टेन्मेंट, अरे एंटर्टेन्मेंट तो हमारा हप्पू की उल्टन पलतन से भी हो रहा है, बताओ, एंटर